नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज नेशन और मैं हूँ आपके साथ चिराग सुखीजा भारत और आस्ट्रेलिया के बीच पांच T20 मैचों की सीरीज का पांचवा मुकाबला बेंगलोर के एम चिना स्वामी स्टेडियम में अपसे कुशी देर में खेला जाना है जहां पर रुतराज गायकवार एक बार फिर से उमीद होगी उनसे कि उनका बला आग उगलने वाला है और इस बार वो रिकॉर्ड का पीछा कर रहे हैं किंग कोहली दग्रेट विराट कोहली के रिकॉर्ड का पीछा कर रहे हैं और ये विराट रिकॉर्ड आज रुतराज गायकवाड तोड भी सकते हैं सबसे पहले आपको बता दें कि लंबे समय से T20i क्रिकेट से विराट कोली दूर चल रहे हैं और दूसरी तरफ ये युवा बल्लेबास अपने बल्ले से आगूगल रहा है रुतराज गायकवाड ने इस पूरी सीरीज में सबसे ज्यादा रन बनाए हैं और उनके बल्ले से तीसरे T20i मुकाबले में गुहाटी में एक शतक भी देखने को मिला था एक बार फिर से उनसे उम्मीद होगी कि उनके बल्ले से रन निकले और टीम इंडिया इस सीरीज को चार एक से अपने नाम करे लेकिन एक बड़े रिकॉर्ड की जिस तरह के से नजर है रूतराज गायकवाड का वो यह है कि एक T20i सीरीज में भारत की तरफ से सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्ले बास अभी तक विराट कोहली हैं 2021 में इंगलेंड के खिलाफ 5 T20 मैचों की सीरीज में विराट कोहली ने 231 रन बनाये थे अब रूतराज गायकवाड उनके इस रिकॉर्ड से सिर्फ 19 रन दू है अगर रूतराज गायकवाड इस मुकाबले में 19 रन बना देते हैं तो इस विराट रिकॉर्ड को वो अपने चोड़ते हुए नजर आएंगे फिलाल सीरीज की बात करें तो तीन एक से भारतिये टीम इस सीरीज में आगे चल रही है शुरुवाती दोलों मुकाबले टीम इंडिया ने जीते थे सबसे पहले विशाका पत्नम में उसके बाद तिरवनंत पुरम में टीम इंडिया ने आ आगे चल रही है अब सभी की निगाहें इस पांचवे टी ट्वेंटिया मुकाबले पर हैं जो कि बैंगलॉर के एम चिन्ना स्वामी स्टीडियम में शाम साथ बजे से खेला जाएगा आपको क्या लगता है क्या रुतराज गायकवार्ड विराट को हुली के इस विराट र आएगे निजनेशन